सबी एक बार प्यार से बोलेंगे ओम शांती ओम शांती ओम शांती ओम शांती तो टॉपिक सुनते ही क्या है करके एक क्वेशन आया होंगा यह बहुती कुछ नए टाइप का टॉपिक लगता है पावर अफ पास्ट एंड फोर्स अफ फ्यूजर पर आज सवेरे से हम इसी नए टॉपिक पर बहुत कुछ सुनते आ रहे है क्या है यह बहुत सुनदर्सा हमारा ही अपना ही इसी COP आबू जो की परंपिता पर्मातिमा शिव बाबा का आउतरन भूमी परंपमा का आउतरन भूमी आरी देव प्रजा पिता ब्रम्हा जोकी सुष्टी का नई सुष्ट सत्धर्म का Creator है ऐसे ब्रह्मा बाबा का चरित्र भूमी कर्म भूमी यहां पर पहुंचने के लिए भी आप सभी का अपना अपना बहुत strong power of past है ऐसे कह सकते हैं क्योंगे ऐसे पुन्यक्षेत्र पर पुन्य भूमी पर भगवान के अवतरन भूमी पर कदम रखना भी पास्ट में आप सभी ने बहुत स्रेश्ट बहुत सा पुन्यकर्म का खाता जमा है इस कारण आप सभी यहां पर पहुंचे है तो यह है power of past सभी का अपना अपना हम सब का क्योंकि कई ऐसे होते हैं कि बहुत समय से plan करते रहते हैं कि माउंट अबू जाएंगे ब्रह्मा कुमा आता है कुछ ना कुछ obstacle आता है फिर postpone करते जाते हैं वर्षों से पहुंच नहीं पाते हैं और आप मेंसे ऐसे भी कई होंगे अचानक से ready होकर के आगे ऐसे भी होंगे दो-तीन दिन में plan करके है ना देखिए हाथ खड़ा कर रहे हैं पीछे भाई तो देखिए आपका पु दूचर के लिए एक force भरे उसके लिए इस बहुत शुद्ध पावन वातवरन वाला ना भगवान का माउंट आबू इस ग्यान सरोवर ग्यान के सरोवर में जैसे कहते हैं ना मान सरोवर में डूपकी लगाने से परिया बन जाते हैं लेकिन कितने तो भक्त है जमान सरोवर जाते हैं कई बार जाते हैं आते हैं फिर उनका रोटीन वैसे ही होता है कोई उनके रोटीन लाइफ में चेंज नहीं आता है परिया बनना तो छोड़ो एंजिल बनना तो छोड़ो लेकिन रोटीन लाइफ का जो सिचुएशन है उनको फेस करना उनसे स्ट्रगल करना उनसे टेंशन स्ट्रेस मनब फील करना एक्सपीरियंस करना यह तो होता ही रहता है तो वास्तों में कौन सा सरोवर है भगवान ग्यान का सागर आकर के इस माउंट आबू आरावली परवतों के शिखर पर जैसे कि यहां से आप कल जाएंगे जो फर्स टाइम आए है पांडव भवन वो है सच सच परमात्मा का जैसे की चरित्र भूमी है वहां के वाइब्रेशन्स में बहुत ही spiritual positive strength आप महसूस कर सकते हैं अपने आपको उन वाइब्रेशन्स में पहुँच करके उस्तान की शक्ती अपने में महसूस कर सकते हैं क्योंकि आम ने अनुभाव सुना है first time जो आ आए है कोई अपना experience share कर रहे थे first time आए है और मदुबन में नीचे वो भी यानि आबू रोड पर जो शांतिवन complex है ब्रह्मा कुमारिस का वहाँ पर आए है और उनका nature उतना positive का नहीं था लेकिन आने के पाद हैदरबाद वापस आ करके experience ऐसे share किये थे कई वर्ष पहले कि व वो knowledge ही भूल जाता है इतना positivity मन की स्थिती मन के सोच में experience करते हैं ऐसे करके ऐसा किया उन्होंने ऐसे experience अपना बताते है क्योंकि आवू ऐसा स्थान है जहां पर परमात्मा सर्वशक्तिवान के vibrations विधिमान है तो ऐसे स्थान पर आ करके अपने में force भर करके आगे future के लिए हम बहुत successful, बहुत ही responsible, बहुत ही accountable होकर के अपना कारी व्योहार में जाए उसके लिए यहां से force अभी भर करके जाएंगे तो जैसे past का power हम सभी को यहां पर ले आया इस पुनिय क्षेत्र पर, पुनिय भूमी पर और यहां का जो energy है इसको ले करके और आगे इसे बढ़ान है ऐसे नहीं कि यहां दो बहुत अच्छा लगा फिर वहां जाकर वहां के वायू मंडल में आकर के उसी प्रकार का फिर यहां का dilute होता जाता है जेनरली यहां का जो experiences है वो रहता है लेकिन वो effect जो है बाहरी संसार का बहुत ज्यादा प्रभाव अपने मन की स्थिती पर प किया हुआ वो अभ्यास को अच्छी तरह attention नहीं रहेंगे तो यह अभ्यास यह experience थोड़ा merge हो जाता बाहर का effect उपर से आने से वो forcefully positive actions मनसा वाच्छा कर्मना में जो अच्छा सा पुन्य कर्म या स्रेष्ट कर्म हमसे होनी चाहिए वो नहीं हो पाता है इसलिए attention रख करके और आगे बढ़ाने का सुद्रण संकल्प भी यहाँ से ले करके जाएंगे तो हमारा future सिर्फ इस जीवन के लिए नहीं आगे अनेक जन्मों के लिए भी हम बहुत अच्छा हमारा life, future, fortune, भविश्य तकदीर, भाग्य हम बना सकते हैं तो इसलिए भगवान ये कहते हैं परम इतने का कलम मैं आपके हाथ में दे देता हूँ इस समय ति ऐसा स्रेश्ट समय है जहाँ पर भगवान स्वयम हमारे हातों में हमारे तकदीर कैसे अच्छा तकदीर के रेखा जितना लंबा चाहो उतना खींच सको वो कलम दे दिया है मिल गया आप सभी को हरे का अपना अपना तकदीर अने जहनमों का बहुत अच्छा तकदीर के रेखा बहुत उन्षा बनाने का कलम पैन भगवानने दे दिया वो कलम कौन सा है स्रेश्ट करम सो स्रेश्ट कर्म ही कलम है जो हमारा भाग्य हम अपने हातों से लिख सकते है सिर्फ इस जनम का ही नहीं अने एक जनम जन्मांतर का जितने भी जनम लेंगे उतने सभी जन्मों का तो ऐसे force of future है ना वर्थमान की stage पर है और power of past जो हमको यहाँ पर इस level पर इस stage पर अपनी जीवन को ला करके बहुत सुख का खुशी का आनंद का अनुभाव करने के लिए जैसे कि past के करम हमको basis बन करके यह अच्छा सा life हमको दिया है तो यह है आज का topic और आज के topic के उपर बहुत सुन्दर अपने अपने विचार व्यक्त करने के लिए हमारे बीच में बहुत अच्छे से experienced jurist field में ही बहुत अच्छे experience पाए हुए अनुभवी अनुभवद्य हमारे बीच में बैठे है तो मैं फर्स्ट हावंत्रीत करती हुँ मंच पर हमारे divine brother honorable justice A. Ramalingeshwar Rao Garu judge high court of APN Telangana Hyderabad मंच पर पधारेंगे साथ में respected brother Dr. B.K. Babulal Yadavdi former principal government law college अलवर हाँ भी मंच पर आए अपना स्थान ग्रहन करे और respected brother P.J. Dholkiya ji former law secretary state of Gujarat Ahmedabad मंच पर पधारेंगे अपना स्थान ग्रहन करेंगे respected brother Jagmal Singh Chaudhri ji senior advocate high court of Rajasthan जोदपुर मंच पर अपना स्थान ग्रहन करे respected brother अमरनाथ गौड जी senior advocate high court of AP अपना स्थान ग्रहन ग्रहन करेंगे आपका भी चादर मंच पर आमंत्रन respected brother Padmakar Ramgonda पाटिल जी senior advocate Kolhapur आप भी मंच पर पधारे और हमारे दैवी बहन ब्रह्मा कुमारी सिस्टर रेनू छोप्राजी राजयोगा टीचर डेली से पदारे हुए आप भी अपना स्थान मंच पर आकर के ग्रहन करें अब हम सब तीन मिनिट इस सभा में और हम सब को सशक्त करने के लिए उस परमपिता पर मात्मा का आहवान करते हुए silence में बैठेंगे प्रह्मा कुमारी बहनों से निवेधन है मंच पर उपस्तित महमानों का तिलक और बैजिस से स्वागत करें बहुत सुन्दर हम सब ये चार दिन भी ऐसे स्पिरिच्यालिटी शान्ती और कर्मों की गुहिए गती को जान करके स्रेश्ट कर्म से हमारे जीवन को सुख और शान्ती से भरपूर करने के लिए लाभानवीत होने के लिए यहाँ पर पधारे है गाउं के कोने में जैसे कि एक एंड में रहते थे उनका छोटा सा घर था और बहुत ही गरीबी में थे उनके कोई अपने बच्चे आदी नई थे कोई भी नई था बहुत ही बड़ी आयू के दोनों भी जैसे ब्राम्भन पती पत्नी उनका एक ही था एक गोड़ा था जैसे उसी को उनके बच्चे के रूप में वो पालते थे बहुत ही प्यार से संभालते थे चोटा सा घर था बहुत गरीबी कभी भोजन को मिलता था कभी नहीं भी मिलता था तो ऐसे में उनका लाइफ ऐसे ही बहुत दुखी बहुत थी उदास मायूसी से बीत रहा था तो थोड़े दिन के बादे एक दिन ऐसा हुआ एक महात्मा जी शाम के समय उनके घर पर आये है और उनसे कहा कि मुझे एक रात रहने के लिए स्थान चाहिए एक ही छोटा सा कुटिया जैसा उनका कमरा था तो उन्होंने कहा ठीक है आप इस रात को अंदर आप विश्राम कीजिए हम दोनों भी बाहर है ना रात जैसे की बिताएंगे इस प्रकार कहा फिर उसके बाद थोड़े समय में महतमाजी कहते है मुझे भोजन भूक लग रही है तो उनके पस सुखासा एक दो रोटी था और तो कुछ नहीं था तो वो भूके रहे गे और महतमाजी को कहा कि आप ये भोजन स्विकार करिए तो भोजन किया और रात में उन्होंने वहाँ पर जोपड़ी में विश्राम किया रात पूरा हो गया फिर उन्हों वो सोचने लगे महतमाजी इनका क्या है इनका फ्यूचर क्या है करके सारा सोच करके उनका भविश्य के लिए उनका जो अंतर की जो spiritual power है उससे जान चुके कि इनके पस एक ही घोड़ा है और तो कुछ है नहीं, इनका भविश्य भाग ये क्या है, उनका अपना संतान भी नहीं है, सोच करके सवेरे हुआ, फिर उन्होंने कहा ठीक है, दोनों पती पतनी से कहा कि अभी मैं यहां से जाना चाहता हूं, जाओंगा, तो ब्राम्हन हूँ मैं घर पर आया हूं, कुछ तो दक्षिना देने भी घर कैसे भी जाओगे, तो फिर पती पतनी ने कहा, ब्राम्हन रुद्ध ने कि हमारे पास क्या है, रोटी था वो तो दे दिया, हमारे पास तो और कुछ नहीं है, तो उन्होंने कहा कुछ भी नहीं है, क्या, तो बोलते देखे, एक छोटा सा घोड़ा है, जो हमारे बच्चे जैसा हम पालते हैं, तो जैसे उन्होंने कहा, महत्मा जी ने इस घोड़े को बेच करके भी मुझे दक्षिना आपको जरूर देनी है, क्योंकि वो महत्मा जी सोचे थे, देखा, उनकी दिव्य दृष्टी से, जो भी ब्रामहन ने गया और मार्केट में बेच कर आए, देखिए, ये पैसा आप ले लीजिए, तो ब्रामहन ये जो महत्मा जी कहते हैं, दो पैसा लिया, कहा कि मेरी दक्षिना में दो पैसा काफी है, और ये धन पुरा आप रखिए, पर आप जैसे इस धन को अपने परसनल ये बिलकुल नहीं लाना है, यूज नहीं करना है, परसनल, ये जन कल्यान की सेवा में लगाना है, जो भी बचा हुआ पैसा है गोड़ा बेचने के बाद, ऐसा कह करके चले गया और फिर ब्रामहन बुढ़ा सोचने लगे कि मैं इतनी सी थोड़ी सी पैसे में जन कल्यान की सेवा कैसे कर सकता हूँ, तो जैसे उनका पास्ट के आधार से वो गरीबी और उनके भागी में थोड़ा सा ही था, जैसे अभी प्रेजंट में क्या करते है, पत्नी ने कहा, ठीक है, ये थोड़ा सा जो पैसा है, इससे हमारे आंगन में एक छोटा सा चबुत्रा बन सकता है चबुत्रा बना लेंगे और गाओं के जो गरीब बच्चे हैं, उनको बुला कर आप तो अच्छे पढ़े लिखे हो, तो फ्री में उनको पढ़ाई पढ़ाओं, चबुत्रा बना करके, तो ठीक है, पत्नी ने कहा तो ब्राम्हन को अच्छा लगा, तो गए, चबुत्रा बना दिया, थोड़ा सा पैसा पूरा उसमें खर्श कर दिया, और सारे गाओं के बच्चे को इकटा करके, रोज पढ़ाई पढ़ाने लगे, घरीब जो भी मावाप थे, उस गाओं के इतने खुश हो गये, इतने खुश हो गये, कि हमारे बच्चे को भी कोई पढ़ाने व गाओं के सेट को पता पड़ गया कि अरे बुड़े ब्राह्मन जो है इतने अच्छी गरीब बच्चों की पढ़ाई करने की अच्छी फ्री में सेवा कर रहे हैं तो उन्होंने सोचा मैं भी इस अच्छे कारी में कुछ कोपरेट करूं तो वो सेट ने दस घोड़े बिजा द करके बच्चों को और अच्छी तरह से पढ़ाना लिखाना स्टार्ट किया और अच्छे से बच्चे आ रहे थे पढ़ रहे थे अच्छा उनका फेमस जनी नाम हो रहा था गाओं के अंदर और इनकी आवश्यक चीज़ें जो है सब माबाप जो सेट लोग होते हैं वो लाक करके दे रहे थे यह आवश्यक पहुंचा गाओं के मंतरी जी के पास मंतरी जी भी बहुत खुश हुए और एक बीस घोड़े उन्होंने भीज दिया इनके पास फिर बीस घोड़े बेच करके और अच्छा सा बड़ा कॉंप्लिक्स जैसे की बना लिया और ज्यादा करके फिर सेवा में लगा दिया उन्होंने ब्राम हंड यूगलोंने तो इतना अच्छा मतलब उनके घर में जैसे की कोई नहीं था दोनों ही बड़ी व्रुद्ध हवस्ता में थे ऐसी सेवा में लगाने से वर्थमान समय में देखिए उनको नाम भी हो गया एक अच्छा सा रिस्पेक्ट भी समाज में मिल गया कमी भोजन शेल्टर उसके कुछ भी कमी नहीं रही खुशी भी हो गई सारा मतलब फेमस राजा तक ये बात गई तो उनको बहुत सम्मानित भी किया तो ये है फोर्स ऑफ फ्यूचर भविश्य बनाने की कला अपने हाथ में है तो ऐसे पास्ट में जो भी कुछ किया वो तो हमारे हाथ में नहीं है वो तो प्रेजंट हम जैसे की अनुभव कर रहे है लेकिन फ्यूचर तो हमारे हाथ में है कि हम फोर्स फुली बहुत स्रेश्ट करम ऐसे निस्वार्त रूप में हम करम करेंगे जरूर हमारा फ्यूचर हम राइ करती हूं रिस्टेट इवान बदर बाबुलाल यादवजी ब्रदर हस्टन बस्ट ल्ल्म फ्ट on the topic law justice and society with special reference to spiritual and moral postulates brother is ex-principle government law college alwar ex-dean Raj Rishi Bhartari University alwar research guide of Rajasthan University Jaipur also submitted to minor research projects on eradication of crime through spirituality reformation of criminals by Raj Yuga meditation I request brother to present his keynote speech dr. Babu lal Yadavji ओम श्यंति आज के प्लेनरी सेशन के हमारे चेर पर्शन ओर्रेबल जस्टिस राम लिंगिश्व राव जी अमारे डायस के उपर विराजमान preachers brother P.J. Dholkiya ji brother Chagmal जेटरी जी, ब्रदर टीमरनाथ गोड़ जी, ब्रदर पद्माकर आर पाथिल जी, बेन विके रेनु जी, विके रेजनी जी, और स्वामने विराजमान, अउनरेबल जजेज, एड़ोकेट्स, ओफिशर्स, लोफिशर्स, और जुरिस्ट। परमपिताप परमात्मा ने हमको बताया कि ये पांच हजार साल का इटर्नल वर्ल्ड ड्रामा बड़ा वंडर्फुल है, और अग इस ड्रामा को हम सही तरीके जो समझें, तो ये ड्रामा कुछ नहीं, बल्कि एक पावर ऑफ गेम से, गेम है, पावर का, शक्तियों का एक खेल है, इसके अंदर तीन एक्टर काम करते हैं, नेच्वर, पुरुष और प्रकरती, इनका ये खेल बना हुआ है, ड्रामा बना हुआ है, और परमपिता, परमात्मा और आत्मा, ये चैतन एक्टर हैं, और प्रकरती एक जड़ एक्टर है, इन तीनों का ये खेल चलता है, इसके अंदर जो पावर गेम है, उसके अंदर आत्मा, जब पावर गेन करती है, अर्थाद पावरफुल होती है, तो यूनिवर्स के सभी फेक्टर, उनको कोपरेट करते हैं, उनके ओर्डर में चलते हैं, और रिजल्ट, शुक, सांति और संपनता जिवन में आ जाती है, लेकिन जब आत्मा पावरलेस हो जाती है, तो वो इस गेम को विन करने के वज़ाए लूज करती है, उसको जो भी नेचर के पावर से हैं, फेक्टर से हैं, वो उसको डिसोबे करते हैं, उसका रिस्पेक्ट रिगार नहीं करते हैं, प्रोब्लम्स क्रियेट होती हैं, वाइसे अटेक करते हैं, और उससे दुख असां और रोग सोक उसके जीवन में आ जाते हैं तो मैंने पावर क्या इंपोर्टेंस है दुनिया के अंदर भी कोई पावर्फुल होता है तो उसके सामने कोई दूसरा ब्यक्ति किसी तरह की प्रोब्लम क्रियेट नहीं करता है जब पावरलेस हो जाता है तो उसको चारों तरफ से प्रोब्लम साती है अगर हम देखें कि पास्ट पावर्फ क्या-क्या थी था तो पर्मात्मा ने बताया कि दुनिया के अंदर चार तरह की सथा ही होती है एक प्रकृती की सथा पावर ओफ नेचर Performance विज्ञान की सथा पावर ऑफ साइंस द्धर्म की सत्ता पावर उफ रिलीजिन और इसी तरह से एक होती है आपके इसकी राज की सत्ता तो यह चार सत्ता होती है अब यह चार सत्ता किस तरह से कारिय करती है अगर हम ड्रामा के उस राज को समझें जब पूरे ड्रामा को द्रस्टी गत करें तो हम पाते हैं कि पुरा ड्रामा 5000 साल के अंदर सत्य। त्रेता द्वा पर कल्युग से होकर के एक साइखल पूरी करता है. सत्य। त्रेता के अंदर जब आत्मय पावर्फुल होती है. तब उच समय ये प्रकरती के ये चारों सत्ताएं उसको सहयोग करती हैं उसके ओडर में चलती है result शुक, सांती और संपनता होती है बैकुंट के शुक भूगती है आत्मा त्रेता के अंदर रामराजय में भी शुक, सांती और संपनता से संपन होती है लेकिन जब द्वापर के अंदर आत्मा की पावर बोडी कॉंशिसनेस में आने के कारण कम होती जाती है तो फिर ये पाँच चार सत्ताइं हैं इनकी सक्तियां भी उसको कोपरेट करना बंद कर देती है और उसके परिणाम सरूप विकार या नेगेटिव जो पावर से हैं वाइसेस वो उसके अटेक करते हैं और उसके कारण उसको विकर्म करवाते हैं और उसका रिजल्ट दुख असांती रोगसुक प्रारंब हो जाता है अब सवाल यह है कि आत्मा यह पावर कैसे ले है अगर हम देखे हैं तो देखते हैं कि सत्यू के अंदर प्रकरती दाशी के रूप में काम करती है जब आत्मा पावर्फुल होती है ओडर के अंदर रहती है, टाइम के उपर बरसात होती है, ना तेज गर्मी होती है, ना सर्दी होती है, सदा भारी बोसम होता है, सोने के महल होते हैं, हीरे जड़े हुए होते हैं, हर तरह से सुखदाई होती है, प्रकर्ती, सुखचैन की बंसी बढ़ती है, घीदूद की नद तो कीस तरहें का शमय था जब आत्मा पावरफुल थी लेकिन द्वापर से जब आत्मा पावर लेशोना सुरू होती है तो उसके उपर अटक होता है और उसके अंदर उसके ये प्रकृति के जो सद्धायं हैं ये उसका आदेश आत्मा का आदेश मानना बंद कर देते हैं और उसके परिणाम सरूफ वो सारे प्रोब्लम से ग्रस्त हो जाती है दुख असांती उसके जिवन में आ जाती है इसी तरह से विज्ञान की शत्ता प्रारंब में सत्यूग के अंदर विज्ञान अपने चर्म पे होता है एक्स्रीम पे होता है बहुत रिफाइन होता है और वो सुक देने वाला होता है पुष्पक विमान होते हैं साइंस और टेकनोलोजी से बहुत जल्दी महल तयार होते हैं पूरे गलोब के उपर पुष्पक विमानों से एक चकर इजी लगाया जा सकता है तो साइंस उस समय अपने सुक देने वाली होती है और एक्स्रीम में होती है चर्म उस पे उतकर्ष पे होती है और वो विज्ञान सुक दाई होता है जब आत्मा पावरफुल होती है सत्यूग और तरिता के अंदर लेकिन द्वापर में जब आत्मा पावरलेस होती है तो ये विज्ञान भी जो पांच तत्व जो नेचर के हैं वो रिवोल्ट करते हैं और विज्ञान भी नस्ट ब्रस्ट हो जाता है और उसके बाद द्वापर से फिर सबताएं अपना विकास करना शुरू करती है और मानव फिर सुक्स विधा के साधन निर्मित करना शुरू करता है तो पावरलेस होते ही आत्मा के अंदर वो सारी सुक्स अंति उसके जिवन से खतम हो जाती है दुख असान्ति उसके जिवन में शुरू हो जाती है तो यह विज्ञान की सत्ता भी इसी तरह से इस काल चक्र के अंदर कारिय करती है जब आत्मा पावर्फुल होती है तो वो सुखदाई होती है जब आत्मा पावर्लेस होती है तो दुखदाई हो जाती है आज विज्ञान इतने ज़्यादा इखटे कर लिए कि दुनिया विनास के कगार पर खड़ी है शत्यू के अंदर इसकी साइंस की पावर है जो किस तरह से काल चक्र पास्ट के अंदर काम करती है और अब प्रजेंट में उसकी स्थती क्या हो जाती है इसी तरह से राज धरम की सकता है जब आदी सनातने देवी देवता धरम सत्योगोर त्रिता के अंदर एक धरम होता है सुकदाई होता है, वेल्यूज होती है, पावर होती है आत्मा के अंदर तो उस धर्म की सक्ती के कारण अत्मा सुक्षान्ति भोगती है। लेकिन द्वापर से वो आदिशनात्न देवी देवता धर्म के जो फॉलोवर्स हैं, देवी देवता हैं, वो वाउं बार्ग में जाते हैं, पतित होते हैं, बोडी कॉंशनेस के कारण, और उनके जीवन में विकार आते हैं, वो पुझ थे पुजारी बनते हैं, भक्ती करते हैं, भगवान को याद करते हैं, पर फिर भी उनके जिवन में दुख अशान्ती बढ़ती चले जाती है, तो ये धर्म की शक्ति ये धर्म की शत्ता, किस तरह से हमको पास्ट के अंदर प्लेजर देती है, और जब वो धर्म की सत्ता प्राय लोप होती जाती है, तो दुख अशान्ती हमारे यून में आती जाती है, राज्य सत्ता जो बहुती इंपोर्टेंट सत्ता होती है, सत्यूग तरहता के अंदर कहते हैं, कि जब दुनिया के अंदर हमेशा पोजेटिव के साथ साथ नेगेटि अभídक बुद्ट रहेज़ एक अठाए में अश्रचक नहीं होती है। जहां तर राज्य सत्ता का सवाल है राज्य का आस्तितु तो पहले क्योंकि राज्य तंत्र होता है द्वापर तक और उसके बाद में कल्यू के अंत्र में प्रजा तंत्र आता है यह व्रस्ट फोर्म है साशन का तो राज्य के पास जब संप्रभूता सक्ति होती है जैसे सत्य क्युक्कि अंदर नाराणे के पास संप्रुवता की सक्ति होती है तो वो शक्तिशाली सोल्स होती है उनके राज्य के अंदर किशी तरह का कोई भी बुराई प्रवेश नहीं कर सकती है, इसलिए वहाँ पर किशी तरह का कोई समश्या नहीं है, कोई दुख नहीं है, अशन्ति नहीं है, लेकिन आज हम देख रहे हैं कि राज्य सत्ता, जिसको हम संप्रभू कहते हैं, वो संप्रभू होते हुए भी आज उसके सामने दुनिया भर की करने के लिए राज्य ने अपनी संप्रभू सकते का उप्योग करते हुए, कुतना ही कानून बनाया है, लेकिन इतना कानून होते हुए भी एक भी प्रोब्लम सोल नहीं हुई है, राज्य के दुखारा, सब प्रोब्लम बढ़ती जा रही हैं समय के साथ साथ, तो कई बार यह भी प्रसन उठता है कि क्या राज्य संप्रभू है या नहीं है, क्योंकि संप्रभूता की डेफिनेशन जो कानून के प्रजेंट टाइम में दी गई है, विदी सास्त्रियों के दौरा, जूरिस्त के दौरा, विशेश करके, जो राज्य सत्ता के पक्ष में, विदी सास पावर को संपर्भू की शक्ति को विभाजित नहीं किया जा सकता और तीसरा वो कहते हैं अनलिमिट इबिलिटी उसकी पावर अनलिमिटेड है हर्था तो जो चाहे जो कर सकता है अगर वो संपर्भू है तो वो जो चाहे जो कर सकता है यहां positive sense में है अच्छा करने के लिए जैसे हमारा देस आजाद हुआ संपर्भू हुआ हमारे देस के अंदर जो आजादी के लिए जिन्होंने जी ने राम राजी का सपना देखा, शहीदों ने भारत को स्वर्ग बैकुंट बनने का सपना देखा आजादी के बाद, या विदेशी चले जाएंगे उसके बाद, लेकिन आजादी के इतने साल बाद तक भी आज इस्तती उससे भी खराब है, जो आजादी के समय में थी, तो क्या वास्तों में संप्रवू है राज्य, आज बहुत सारे ऐसे कानून हैं, या ऐसी परिस्तितियां हैं, जिसके अंदर हर ब्यक्ति कहता है कि ये गलत चीज़े इसको खतम करना चाहिए, लेकिन राज्य उसको खतम नहीं कर पा रहा है, एक्जामपल के लिए शराब है आज शराब या तबाखु है, कोई भी नशा है, जो दुख देने वाले हैं, जो नुक्षान ही करते हैं, ब्यक्ति को सारीरिक, आर्थिक, शामाजिक सब तरह से उस ब्यक्ति का हास होता है, नुक्षान होता है, कोई भी फाइदा नहीं है, लेकिन नहीं बंद किया जा सकता शोवरन संप्रभू उसी सिग्रेट के उपर कह दे लिखवा देते हैं स्मोकिंग इस इंजीरियस फॉर हेल्थ रूट का जोफ कैंसर लेकिन वो सिग्रेट बढ़ना बंद नहीं हो पाती है सोवरन कौन है जिस सोवरन्टी का अगर हम डिसीजिन देखें तो जो लोवेकर से क्या वो संप्रभू हैं संप्रभूता भारत के समिधान के अंदर भी लिखा है प्रियंबल में वी दब पीपल ओफ इंडिया है न हम भारत के लोग भारत को इस तरह का राज संप्रभूता संपन लोग तंत्रात्मक धर्भ्ण मेरे पेक्स गणराज और उसके अंदर और बातें बताईएं इसके नागरेकों को ये राइट देने के लिए इसके संबाज के अंदर ये स्थापित करने के लिए आज ये संविधान का निर्मान करते हैं तो संप्रुभूता की बात कही है संविधान के अंदर भी तो मना जाता है कि संप्रुभू कौन है पार्लियमेंट को कहते हैं पार्लियमेंट के अंदर पार्लियमेंट एरियन है वो कहते हैं कि संविधान न प्रश्त हैं, वो खुद अपने लाइव से, जिस बुराई को छोड़ना चाहते हैं, उसको नहीं छोड़ पाते, क्या वो सोवरन है? कि शोबरन का बंदन AT जो वह चाहिए, वह कर सकता है। उसकी Power Unlimited है। बुराइगो छोड़ना चाहिए नहीं छोड़ पाएक, वह संप्रूपू कैसे हो सकता है। वो अगर कानूर बढ़ तो, कानूर कैसे काम करेगा। वह रिजल्ट नहीं दे न 2 एक झोष को किए समय स्परण के अंगे में आज बढ़ गया है, हम संप्रबु है हमरे देश संप्रबु है, लेकिन अप्रण बढ़ता जा रहा है अब अपराद का रूट काज क्या है वो है वाइसेज लेकिन वाइसेज का कहीं पर भी कानून में कोई जिकर नहीं है इंडियन पेनल गोड में कहीं पांच विकारों का कोई उलेख नहीं है और बिना विकार के कोई भी अपराद नहीं होता कोई न क्या होता है और बिना कर me नहीं कि अपराद कर लेक्डर का जिक्ष्ट कुछ नियम कानून बंढने चाहिए spiritual education है क्योंकि आत्मा के powerful होने के बाद ही वो बुराईयों से छोड़ सकता है कोई भी बुराई existence में है मानो कोई नसा व्यसन की आदत है वो आत्म बल नहीं है तो आत्मा उसको नहीं छोड़ सकती है तो आत्मा के अंदर power आत्मा के अंदर बल होना जरूरी आत्मा powerful है तो सब बुराईयां खतम हो जाती है आत्मा पावर ले से तो सब बुराई उस पर अटेक कर देती है उसका दुख और असांति का कारण बन जाती है तो सवाल यह कि पावर कैसे आए पावर का रूट का जह प्यूरीटी पवित्रता आत्मा अगर प्यूर है तो उसके अंदर values, virtues और power और आठ सक्तियां जिसका discussion किया गया है और आप लोगों ने सुना है वो आत्मा के अंदर automatically मर्ज होती है आत्मा की purity इन पावर को, values को, वर्शुस को इमस करती है विल पावर बढ़ती है स्ट्रोंग होती है और और अर्बुराई के ओपर विजय प्राप्त कर सकती है अब सवाल यह purity कैसे आए purity आएगी by spiritual knowledge अध्यात्मिक ज्ञान से अध्यात्मिक कानून से spiritual laws spiritual law is the supreme law जो ही अध्यात्मिक ज्ञान अध्यात्मिक कानून की भासा के अंदर हम उसको कानून की भासा में अध्यात्मिक कानून कह सकते है जो ही उसका knowledge होता है आत्मा को वो knowledge काम करना सुरू कर देता है और उसका result उसके life में आना सुरू हो जाता है और spiritual knowledge का ultimate source है परम पिता परमात्मा निराकार शीवावा जिसको ज्ञान का सागर केते हैं, सर्व सक्तिवान केते हैं, सुप्रिम जस्टिस केते हैं, धरमराज भी कहा जाता है, वो सुप्रिम लोमेकर है, ये लोग जो अध्यात्मिक कानून है, इसका रिजल्ट 21 जनम तक, मनें धाई जार स साल तक चलता है, और आत्मा उसके परिणाव शुरूप सुप्सांति और संपनता भगती है, सत्यूग और तरिता, वहां पर उसको कोई पूर्शार्थ नहीं करना पड़ता है, कोई नेगेटिव फेक्टर उसके इफेक्ट नहीं डालते हैं, तो इस नोलेज के द्वारा, भारत के अंदर स्वर्क के स्थापना होती है, सुक्षांति के राज के स्थापना होती है, जो हमारे इस क्या कॉन्फरेंस का मैं थीम है, अध्यात्मिक्ता द्वारा सुक्षांति, तो वह सुक्षांति इस्प्रिच्वालिटी के द्वारा होती है, जो निराकार स्वी परम पिताप परमात्माम को दे सकता है, अगर उस इस spirituality को हम हमारे इस लोग के अंदर अप्लाई करें, तो ये लोग भी उसी तरह से काम करना, spiritualize हो जाता है, लो, spiritual power इसके अंदर आ जाती है, और उस एंगल से वो काम करना शुरू कर देता है, मैं आपको जुरिस्पृडेंशल कु नहीं नहीं है, जबकि वास्तव में करम spiritual person कर रहा है, punishment spiritual person बहुग रहा है, सारा प्रोसेस spiritual person के परेशे चल रहा है, आत्मा के पीछे, करने वाली तो आत्मा है, पर हम सरीर को पेनलाइज करते हैं वास्तों में शरीर को पेनलाइज करने से हम उस चीज को क्राइम को खतम नहीं कर सकते हैं तो आत्मा ही करने वाली है, आत्मा भोगने वाली है, आत्मा ही असली परसन है, जिसके द्वारा ये कारिय किया जाता है, पर वो कहीं पर भी कानून के अंदर उसका रोल नहीं है, कोई जिकर नहीं है, उसके बारे में कोई अप्लिकेशन नहीं है, तो कानून को जब तक स्प् तो अध्यात्मिक ज्यान सुनाया जाता है, तो उसके अंदर परिवर्तन हो जाता है, हम भी अलवर के अंदर एक जेल के, हमारी जो सेंट्रल जेल है, उसके अंदर हमने कलासे सुरू की हुई है, तो उसमें करीब 30 लोग ऐसे हैं, जो टोटल चेंज हो गया उनके लाइफ के अंदर, और वो जेल के अंदर हैं, पर वो अपने अंदर से परिवर्तन कर लिया, उनके अंदर जो वेशन, विकार, जो भी बुराईयां थी, सब छोड़ दिये, तो चेंज हो जाता है, अध्यात्मी कानून के दौरा, तो अध्यात्मी कानून जरूरी है, जो परम, पिता, परमात्मा से मिलती है, और सारी पावरों, वो सुप्रीम पावर है, जो उस सुप्रीम पावर से connection जुड़ता है, तो आत्मा पावरफुल होती है, पावर्फुल आत्मा को सभी फेक्टर्स युनिवर्स के उसको हेल्प करते हैं, उसके ओडर्स को ओवे करते हैं, और उसके जीवन में सुक्षांति होती, ओम्शंटि बहुत धन्यवाद, आत्मा की शक्तिशाली होने से बहुत ही सुक्षांति था, शक्तिहीन होने से ऐसे दुखी अशांत होगे, फिर से हमको सशक्त करने का यही समय है, ऐसा बहुत सुन्दर संदेश आधरनिया डॉक्टर बावुला लियादव जी हमारे बीच रखे, अभी मैं आमलत्रित करती हूँ, रेस्पेक्टेड ब्रदर पीजे धूल कियाजी, फॉर्मल लॉज से करेटरी, श्टेट अभुजरात अमदबाद, आपका हमने बहुत संदर संदेश सुना, इनागरल सेशन में भी, अभी स्टॉपिक पर भी आप कुछ विचार हमारे संभुख रखे. Honorable guests and dignitaries sitting on the dais, district judges of different states, other judicial officers, law officers, professors, ladies and gentlemen. At 6.30 in the morning, I was hearing Zee News. There was a report, Modi in Washington to discuss terrorism with Trump tomorrow, tension in Pakistan. Why attention to Pakistan? Modi is a spiritual leader from spiritual personality when he attained the age of 17 years. He left his home, Varanagar, and went to Himalaya, met his guru who died before one week and prayed to him that he may be taken as his chela. Guru replied that you have to serve the country and the world for years together. So, and as an election commissioner, I had a fortune of meeting with him one-to-one for number of times and he is basically a spiritual personality. And therefore, his visit to Washington and discussion on terrorism with Trump has caused a terrible tension in Pakistan. So, this is the impact of spirituality. taking. Rasmi Ben, Dr. Rasmi Ben, yesterday referred to some judges. One of them was D.A. Desai. I had a personal experience. When I was in Dakor as a judge and I was only 30 years, he was a, he was a follower of Rancho Raya Ji. And when he used to come and pray before D.T. And he was reciting Vishnu Sahastranam and actually tears were coming from his eyes while reciting that, that Sahastranam. One day he came on a private visit. On Sundays and on full Monday there is a one way. All, there is no direct entry to temple. But we requested DSP and the policemen, police officers to see that judge, D.A. Desai may be allowed to come to temple directly. But the policemen, you know, they are a Vakri person. Policemen on duty stopped him. He did not utter a word. He got up from, get up from his vehicle, came to temple, offered prayers. We went to circuit house and I apologized to him. He said, why should you apologize? I have enforced the law. I have to obey the law. And he told me a very one, very one sentence which I will never forget. he said to me that forget, that don't feel that high court is your boss. They may be your boss so far as hearing the appeals and judicial matters over his decision. But on administrative side, on administrative side, they are, they are your head. but you have to decide the matters judicially and keeping the voice of conscience before, at the time of writing judgment. So, conscience is your boss and not the high court or the supreme court. That word I remembered till my retirement as a law secretary and as an election commissioner with the result that I faced no difficulties throughout in my career of about thirty-five years. Another thing that I remember, in our central jail Ahmedabad, Gandhiji, Sardar Patel and Lokmanya Tilak, they were there, they were imprisoned as an undertrial. Three barracks are kept in the same position. But in Tilak barrack on every Thursdays, Ravi Shankar, Sri Sri Ravi Shankar ka discourses hota hai, hoi Amdabad ke koi spiritual guru karta hai, aur Sardar Patel mein Murari Bapu aur sab karta hai. One IPS officer who remained as UTP for seven years, he's a spiritual man. He wrote three books on spirituality, and he used to teach the spirituality to the prisoners with imprisonment for life, seven years, ten years. So many prisoners came out, and one Prajapati I know, he came out after undergoing the imprisonment for life. He was preparing namkin in the jail, and after coming out from jail, he started his namkin swap in front of central jail Ahmedabad, and it is running very fine. When we used to pass to circuit house Ahmedabad for some other work, we always stop our vehicle and have some namkin from, and he says that Ojo sahab the us na amko both spirituality shikhai aur humara bhot pari vartan huwa. Aise aap Tihar jail mein Kiran Bedi thi. He has written one book. In may be he has tried very hard to improve the working condition of the jail from the angle of spirituality also. So two three things have helped me like anything in my life. I am again thankful to the institution for having a hat trick in attending this function because on the first day yesterday and today I am so lucky that I was given a chance to sit on the desk and express my views for three five minutes seven minutes again I thank you om shanti thank you brother PJ dholkiyaji very nice personal experiences you have shared with us to enlighten upon the topic now I request our divine brother Jagmal Singh Chaudhri Ji brother is senior advocate and member Bahar Council of Rajasthan I request the speakers to conclude in the given time which has been given in your agenda schedules because we have another session very important session thank you Om Shanti Parampita Parmeswar Shiva Baba Kusadar Baba Kusadar Namah Manchapar Virajman Mananiya Nyadipati Sri Rao Judge High Court of Andhra Pradesh and Telangana Sri Babu Lalji Rao Babu Lalji Yadav Keynote Speaker and Ex-Principle Government Law College Alvar Sri Dalkia Ji Former Law Secretary State of Gujarat Ahmedabad Sri Ben Renu Chopra and Brother Amarnath God Brother Padamkar Patil Speakers Manch Ke Samen Viraj Man Niaidipati Gan District and Sessions Judges and Adivakta Sati Sin How I So I I Give I And Happiness I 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 दिन से काफी लंबी चोड़ा डिस्कस्न हुआ है कि अध्यात्मिक्ता की द्वारा किस प्रकार मानुव समाज में शुक और सांती इस्तापित की जा सकती हैं इसी संदर्ब में आज का ये टॉपिक जो है पास्ट और फ्यूचर के समंद में कहा गया है इस समंद में पास्ट और फ्यूचर की डेफिनेशन तो राव साहब ने काफी लंबी चोड़ी बताई है उसमें मैं कोई लंबी बात नहीं कहूंगा कि पास्ट में जो हुआ है वो अपन किसी ने अपने देखा उसका अनभव क्रियेट कर सकते हैं लेकिन जो लंबे समय में जो पास्ट में बीता है उसका अनभव किया जा सकता है लेकिन फ्यूचर को कैसे सुधारा जा सकता है इस समंद में कुछ जो है अब बात की जा सकती ह तो मेरा इसमें था कि हम सभी लोग परमपिता परमेश्वर की संतान है और इसी के बताई मार्ग पर चल कर अध्यात्मिक्ता की मार्ग से जीवन में शुक और शांती प्राप्त कर सकते हैं इंसान के परिचे की शुरुवात भले ही चेहरे से होती होगी लेकिन उसे संपूर पैचान तो उसकी वाणी विचार और करमों से मिलती है अगर आदमी के विचार सुद है उसकी वाणी सुद है तो उसका विचार उसकी जो है पैचान तुरंत प्रभाव से हो सकती है कि आदमी कैसा है किस नेचर का है किस भाव का है उसी तरह से आगे कहा है संतुष्ट जीवन सफल जीवन से सदेव स्रेश्ट होता है क्योंकि सफलता सदेव दूसरों के द्वारा आंकलित होती है जबकि संतुष्टी स्वयम के मन और मस्तेक्स द्वारा जो भागवत बास्तविक्ता माइन द्वारा की जाती है अगर आदमी को संतूश चाहना है तो उसका मन और उसका दिमाग दोनों अगर संतूलित है तो वो अपने जीवन में सफलता प्राप्त कर सकता है अदर्वाइज नहीं गीता में एहंकार, क्रोद, मो, लोब और लालच जो भागवत गीता में बताये गया है आपके सबसे बड़े दुश्मन है जिसको हर समय हर पल, हर पल, हर आदमी उसे साथ लेकर गूमता है यदि अध्यात्मिक्ता के द्वारा या अध्यात्मिक्ता के माध्यम से इन पांच द जीवन, शुक, शान्ती, हो प्राप्त हो सकता है इसी संदरब में मैं मेरे द्वारा कुछ केसे जो कंडेक्ट किये गे मेरे अनुभव मैं आपके सामने सेर करूंगा जिसमें आदमी का जो मन है वो दो बात चे विचलित होता है, क्राइम कौन करता है, उसका मोटीव क्या हो हर अत्वल की साथ गार और उसके पीछे उसका मोटीव जैसे लालच है और कृध है, एक आदमी जमीन के लिए अपरफ़रे के लिए कर गर क्राइम करता है, तो उसका लालच हुआ और लालच के साथ क्राइम हुआ, इसी तरह से, अगर वो लालच को छोड़ दें, संतु, तो वो क्राइम से बच सकता है तो अभी मैंने एक केस कंडेक्ट किया था उसमें एक खेत को ले करके तो पक्षों के बीच में विबाद हुआ और एक पक्ष ने लालच में आकर के एक आदमी का मुडर कर दिया उसमें राज़तान सरकार की तरफ से मुझे इस्पेशल पीपी क तो उस दोरान जो है चार्शीट पेश हुई कोगनिजन स्वा एंड केस वस कमिटे टू दी कोर्ट आप सेसंस आफ्टर फ्रेविंग अब दी चार्ज केस वद फिक्स्ट इन अविदेंस डिवरिंग दिस पीरियड एक पक्ष ने एक प्रपोजल दिया कैसा गल्ती तो होग उसका हम प्राश्चीत करते हैं अगर कोई सेट्लमेंट बैठ सकता हो तो बात करें तो उसको एक केस को एडजोन किया एक पेशी पेशी पेड़ोन किया दूसरी पेशी बाचीत चली बाचीत के दोरान जो मुर्डर थे उनके दिमाग में एक धम परिवर्तन आया और उस पर आदमी जाने वाला चला गया उस आदम को एक पक्स जो है आपका विरोधी है वो उसको प्राश्चीत कर रहा है और आप यदि ठंडे दिमाग से इसको सोचोगे समझोगे तो पविश्य में आपके बीच में जो बैर है दुस्मनी है वो दुस्मनी खतम हो सकती है इसलिए इ कि गल्पती होती है गल्पती को अगर उस गल्पती को सुधार लें कोई पक्स वापस उसका रिग्रेट कर लें और रिग्रेट करने के बाद पश्चाताब करने के बाद एक दोनों पक्सों में अगर विमनिश्टा खतम होती है तो यह एक बहुत बड़ी उपलब्दी होती हैं अपन वक्किलों की समाज के अंदर इसके एक विप्रित एक दर्स्टान तो और दूं एक मर्डर हुआ और उस मर्डर में जिस व्यक्ति ने मर्डर किया जिसके बाप का, वो बच्चा पेट में था मा की, मा की पेट के में मर्डर होने के बाद वो मुल्जिम पकड़े गे और उसके बाद वो बच्चा पैदा हुआ, तो वो दुश्मनी कैसे चलती है, वो चब 27 साल का हुआ, तब किसी ने कही दिया तेरे बाप को तो फला फला ने मारा है, तो यह पंचाती करता है, वो एग्रिवेट हुआ, उसके अंदर गुश्चा बढ़ा, और उसने जागर के उसका मर्डर कर दिया, वापस, यानि 26 साल बाद, उसने अपने बाप का बदला लिया मर्डर का, तो मेरा कहने का आसे यह है, कि यदि अपन, अदिवक्ता बंदू, इस एहंकार और क्रोध को लोगों को समझाते हुए, अगर इस तरह से, अगर कोई मीडियेशन्स की बात करें, तो अपने इसमें काफी सहयोगी हो सकते हैं, और इसका लोगों को और समाज को उसका प्रॉफिट मिल सकता है, इसलिए जो है, मनुष्य की सबसे मुल्यमान वस्तु है, मन, जिससे वह नरग को स्वरग बना सकता है, और स्वरग को नरग में बदल सकता है, ये दो दारन इसी बात के दिवतक हैं, एक और बात मैं कहूंगा, गीता में लिखा है, कि आदमी क्या लेके आया था, और क्या लेके वापस जाहेगा, उसके लिए जो है, अगर आप जिवन में सत्य, प्रेम और करुणा के पत पर चलेंगे, मन और करम और वचन से किसी को नुक्षान नहीं पहुँचाएंगे, तो मेरा ये मानना है, कि आप एक दिल लेकर आये थे, और एक दिल और अन्यकों दिल लेकर आये थे, लेकिन हजारों दिलों में जगा बना कर जाएंगे, इसी तरह से कहा है, एक छोटी सी एक दो लाइन की कविता है, उसमें कहा है, एंकार का भाव ना रखूँ, नहीं किसी पर करोद करूँ, देख दूसरों की बढ़ती को कभी ना दुरभाव रखूँ, रहे भावना ऐसी मेरी सत्य सरल वैवार करूँ, बने जहां तक इस जीवन में औरों का उपकार करूँ, धन्यवाद. अभी मैं आमंतरित करती हूं, रESPECTED BROTHER T. Aamarnath Gautji, senior advocate, High Court Hyderabad, 28 years of practice, original and appellate side. Brother is junior to Honorable Justice V. Ishwaraya Ji, assisted him for 10 years. Amarnaadji is senior lion of Lions Club of International, trustee heart and eye foundation, Lions Club International, honorary president, human rights protection organization, Hyderabad. We visited several juries' conferences of Brahma Kumaris in Mount Abu and also Shanti Sarovar, Hyderabad. Request brother to speak on the topic power of past and force of future. परमात्म शिवबाबा ब्रह्मबाम लेकराज जी, ममः जगदामबा सरस्वती जी, जानकी दादी, ब्रह्मात्म आप्रह्ऱ जानकी जगदा जानकी जानकी जए्टपट टेस्व दाद़्डिय।। We all know, power of past, force of future. In our day-to-day life, we have been coming across and on and off we are using these words, power, past, future and also force. So, between past and future, there is a bridge that is present. If we enter into the shoes of past, the day becomes present and tomorrow is our future. So, in the process of leading our life, past, present and future, it always becomes necessary as to how we have to conduct ourselves. In my life, as a lion, I served for 18 years and I have been serving still. Service to mankind. Manav Seva is Madhav Seva. In the process of serving, a level of elevation that is towards spirituality, the thought process came where we are serving the mankind. What can I give? Yes, through lionism, I can serve certain, the materialistic life and give the need-based person, but still, some more elevation is required. And to understand the better living and to really lead a good life, I felt, yes, spirituality. We know, while leading our day-to-day life, we come across so many good things and bad things and in the process of coming across a wrongful act, a person knows, yes, this is wrong, I should not do. But how many of us are able to judge and decide for the moment and say, no, I will not do this because it is wrong? Most of us, the citizen, without having a proper knowledge in spirituality and without understanding and without coming out of kama, krodha, loba, moha, madha, matsarya, irsha, dvesha, dvesha, it always becomes difficult to lead a peaceful life. So, thanks to Brahma Kumaris for giving me this opportunity. Because this is the first speech I am addressing in spirituality and that too with the head office at Mount Abu of Brahma Kumaris, every person feels that I should come up like a lotus from to come upon, kichar se kamal jaisa mai anachavanga. But what is the past when you want to become or you want to make your future always counts. It is a cycle, past, present, future. So, yesterday passed, what are the good and bad things I have done, what is the present day, the good things I am doing and what is tomorrow, the result is again the future. So, our karma, if we take it up in a wholehearted manner, it is not so easy to implement. We know accepting or doing a wrongful act will not give us a good result, but still we are bent upon repeating, repeating, repeating. So to come out of all these things is only not entering into the spirituality, but we need to practice the spiritual lifestyle. Like yesterday, I store in one bottle totally flowers and in another bottle, waste. And after few days, that is past. And after future, if I remove the lids of both the bottles, obviously the flower gives a good fragrance and keychart gives a bad smell. So dear peaceful souls, my pranam to one and all, and I appeal to all the peaceful souls present here, not to forget the past. And whatever mistakes we have committed in our past, let us try to rectify in the present day to have a forceful future. Om Shanti. Thank you, Brother Amarnath Garu. Now I request our respected Brother Padmakar Ramgunda Patilji, Senior Advocate, Kulhapur, practicing since 1971, honored by Bahar Council of Maharashtra and Goa as a Senior Advocate, who has rendered legal services to poor and needy. Honored by Rotary Club of Midtown, Kulhapur, for legal services rendered to the community. Connected with many educational and religious institutions, Brother worked as Standing Council for Government of India for Kulhapur District. My Lord, Honorable Mr. Justice, A. Ramalingeshwar Rao, Judge, High Court of Telangana and and Andhra Pradesh. Today's keynote speaker, Dr. Babu Lal Yadav, Ex-Principal, Government Law College Alwar, Honorable P.J. Dolkia, Ex-Judge, Ex-Election Commissioner, Ex-Law Secretary, Gujarat State and whatnot. Brother Jagmal Singh Choudhury, Senior Advocate, High Court of Rajasthan, Bench at Zodhpur. Brother T. Ramnath Goudhury, Senior Advocate, High Court of Andhra Pradesh and Telangana. Friends, for the last two days, we are with and in the land of God. As per our Indian tradition, dispensation of justice is the function of the God. We have already received warnings regarding time and I will be very short to the points. All Honorable Judges, Advocates, Law Officers, Juries, who are assembled today, they are all connected with the function of dispensation of justice. Therefore, a thought came to me that what is our role at present as the advocates, jurists and judges. And a thought touched me that actually we are performing the task of the God. And when the God has given this task to us, then we cannot distance ourselves from spirituality because the God and the spirituality, they go hand in hand. We are in that sense, when we are performing our duty of dispensation of justice, we are performing our functions as the delegates of God. The problem, however, is because of our forgetfulness maybe regarding our this role, I think this conference is a very, very happy innovation and positive step taken by Jury Swing to create an awakening in the advocates, juries, judges and all the persons who are engaged in dispensation of justice. For the last about two days, we have been hearing about the judiciary also. And in so far as judiciary is concerned, there is a concern that all is not well. That is also true. But friends, there are three things in India which are appreciated, praised, all over the world. And they are the armed forces of our union, second, the election commission of India, and third, last but not the least, the Indian judiciary. We cannot forget, even for a moment, that our judiciary has done tremendously good and lasting work in protecting, preserving, preserving and augmenting the constitutional values enshrined in our constitution. And this work has been meticulously followed by the judiciary after independence. The credit must go to our judiciary for preserving unpolluted the spirit of our constitution and converting the constitution into a workable document. That is very important because many of the nations, many of the countries which became free either with us or before or after, we know in what position they are. This work which has been done by our judiciary is not an easy task. In doing so, many of our high courts and the Supreme Court judges have shown exceptional courage. These things we will have to remember. However, all is not well. There is no silver lining alone. With our judiciary, many learned speakers in the last two days have highest great concern for the same. I think the anomalies that are developing in judiciary can only be arrested, stopped, and the system can be renovated and improved upon, mainly by programs of this type. And we are convinced that the jurist wing has taken the national responsibility of putting things on right pedestal. It is also time for us to introspect. Before and after independence, because we are concerned with the present, past, and the future. Present has its roots in the past. It has its branches in the future. So, we will have to see our past also, when we think of the present, past, and the future. It is time for us to introspect. Before and after independence, the lawyers have played a very responsible role in this nation. They were instrumental in building our nation. This is our past. How disciplined they were. How dedicated they were. And this past, we cannot divorce. And looking to this past, we have to look to the future. And we have to introspect about our present. The present has its roots, as I said in the past. And these are our roots. And in so far as, our judiciary is concerned. The future of our judiciary is dependent upon the future dedication, disciplined working of the young advocates in this country. Because, ultimately, the stuff, that is advocates, judges, and everything, will be coming out of the advocates, fraternity of advocates. And, therefore, the future of judiciary in India is dependent on the future of the young advocates in our country. And we will have to see with concern the way in which the trend in young advocates is developing. And we must see that it must be done. We must, therefore, rise to the occasion. That is what is being done in this conference. I have no doubt in my mind that, in view of the dedicated involvement of Brahmat Kumari Jurist Wing, in this task, there is bright future for our judiciary in future. Thank you. Om Shanti. Thank you. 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 सब मिलकर स्टेज पर विराजमान हमारे मानने अतिथिगन सभा में उपस्थित हम सब आत्माए यहां से अपने भरिकुटी के सिंगासन से डिटैच होकर इस हौल से निकलते हैं अपने संकल्पों से ग्यान सरोवर के प्रांगन में पहुचते हैं यहां एक बहुत सुन्दर विमान हमको अपने शान्ति धाम में ले चलने के लिए आया है चिंता मत करें बहुत सुक्षम है हम उस रत पर सवार हो वो रत उड़ता है आकाश में उसको देखें अब धीरे धीरे उस प्रकाश के घर में देखें चारो तरफ प्रकाश है कोई आवाज नहीं कोई संकल्प नहीं शान्ति की लहरियों को महसूस करें मुझ आत्मा का स्वधरम शान्त है I am an embodiment of peace Peace is my right सामने देखें एक दिव्वे प्रकाश पुंज चमकता हुआ सितारा शान्ति की गिरने फैला रहे है वो मेरे पिता परम आत्मा है वो तो सदा से ही He is a constant source of energy He is a constant source of peace पर अब परिचे मिलने के बाद अपने उस घर में मैं उन शान्ति की किरनों को मुझको अपनी बाहूं में भरते हुए महसूस कर पा रहा हूँ वो सत्चित आनंद स्वरोप इस घर के मालिक हैं जिसे ब्रह्म लोग शान्तिधाम भी कहते हैं मैं आत्मा निस संकल्प होती जा रही हैं कोई व्यर्थ संकल्प नहीं केवल मैं और मेरे पिता डूब जाएं उन शान्ति की लहरियों में अब उस घर से छुटी लेते हुए वापिस ब्रह्म लोग को पार करते आकाश मार्ग से होते ज्यान सरूवर के प्रांगण में इस हॉल में अपने ब्रिकुटी के तक्त पर वापिस विराजमान हो जाएं ओम शांति धन्यवाद रेनू बेंजी को अभी आज के स्प्लीनरी सेशन के चेर परसन ओनरेबल जेस्टिस ब्रदर है रामल इंगेश्वर राओ जी जेज हाई कोट अफ तैलंगाना इन आंद्रप्रदेश हाइडरबाड आप बहुत ही आध्यात मिक्ता पर रुची रखते हैं बेन संस्थाओं को भी विजिट करके वहां के भी विशय यहने उनके नौलिज को भी जानने की प्रयास किया ऐसे आप आज सवेरे बता रहे थे शांदी सरोवर हाईडरबाद जो एकेडमी फरे बिटर वर्ल्ड वहां पर भी है हाईडरबाड में कई कारेक्रमों में भी आपका प्रेजन्स था और बहुत अच्छे अनुभवी वक्ता है आपसे निवेधन है कि आज का स्प्लीनरी सेशन का टॉपिक पर अपना विचार व्यक्त करें Honorable Justice Brother A. Ramalingeshwar Raoji The two sisters on the daos, that side and this side, and the speakers in between, brothers and sisters who have assembled here, good evening to all of you. As a part of this conference, today we have the session, Power of the Past and Force of the Future. Along with me, you heard three advocates arguing the case. One retired law secretary also presented his case, and former principal of a government law college delivered keynote address. Now, it is my duty to deliver my verdict. Before delivering my verdict, some time was given by way of meditative session. My doubt is, do we have control over the past, and can we predict our future? I was asking many of the advocates who were practicing in the High Court, whether they came to the provision voluntarily, out of their own free will, by deliberation, and most of them were saying, No, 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 I wanted to become this thing, that thing, and accidentally, I came to this provision. That was the case with many people, I think. I have little knowledge in astrology. The astrological combination says, the combination of Saturn and Jupiter will bring you to the legal provision. Saturn is a strict disciplinarian and he deals with the past Jupiter gives you life, the sustenance, knowledge these two forces act you when you choose the profession of law by combination of other things some people become judges some people become law officers, that's a different thing what I am saying is, were we having control over the past you all believe in rebirth how did we come to this universe why were we born in a particular family what are we doing what did we want to do were there any answers to these questions and that quest is driving us to the institutions like this that quest continues but fortunately our sisters and brothers they found some answers and they are happy with the answers and that is why I find smiles in their faces very good but can anyone predict the future as human beings do we know what is going to happen in next five minutes in couple of years but our society is going to survive our universe is going to outlive us in between what we have is the present there is a long debate I don't want to go into that because as spiritual persons you can also go through this process free will and fate pre-determination and fate pre-determination and free will our lives are pre-determined many people say then do we have free will but some people say that we can write our future by doing good karmas you know karma theory is eternal and nobody is able to tell finally about karma what we know little is every action will have a reaction so what we have to do is we have to do good karmas and those karmas will bring good future bus that is what we know and we try to do that but what is good karma morning you are giving hearing the lecture of geta swadharma those days of kshatriyas that geta was told to arjuna what is swadharma for a liar what is swadharma for a judge what is swadharma for a businessman if everyone follows his swadharma will there be any conflict in the society these are the issues you have to ponder as spiritual persons what I am saying is in karma theory many of you know that we have sanchita karma agami karma prarabdha karma we come with balances just like bank balance that bank balance also will not be completed in this jama still some balance will remain during the process of spending that balance we accumulate some more balances all these balances we take to other jama according to my understanding this we have to regulate we can regulate it by attending this sessions like this I am sorry the time is over I think I wish you all the best because you are associated with the great organization where you are shown some path and that path is leading to you and giving you light I wish you all the best thank you very much thank you Honorable Justice V. A. Ramalingeshwar Rao Garu now we all sit in silence for three minutes to conclude this session next session aisehi continue hooga now